हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं BSF WATER WING के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको करवाने वाला हूं लास्ट ईयर का जो question paper है 2023 का वो, और साथ में दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं क्या आपका सिलेबस रहेगा। टॉपिक वाइज दोस्तों जो है मैं आपको सिलेबस बताने वाला हूँ, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखना। और साथ ही अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट जो है आप तक पहुंच सके। और इसके साथ ही दोस्तों जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाना है ताकि दोस्तों ये जो मैं पेपर आपको कराने वाला हूँ ये पेपर दोस्तों आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप पे ही देखने को मिलेगा। और इसके साथ ही दोस्तों आपके जितने भी जो भी डाउट हैं water wing की जो आपकी रिक्रूटमेंट रहने वाली है इसके रिगार्डिंग जो भी आपका डाउट है आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं ताकि नेक्स्ट वीडियो दो, दोस्तों जो है आपके जितने भी कमेंट आएंगे दोस्तों उनका रिप्लाई देने की कोशिश की जाएगी। तो दोस्तों देख लेते हैं सबसे पहले क्या सिलेबस आपका रहेगा, उसके बाद दोस्तों मैं आपको कराने वाला हूं लास्ट ईयर का ओरिजिनल question paper. तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं सिलेबस जो है आपका एसआई मास्टर और इंजन ड्राइवर का। तो दोस्तों इसमें जो है 25 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस के, और 25 क्वेश्चन आपके रहेंगे जनरल इंग्लिश, इंग्लिश नहीं दोस्तों रीजनिंग। उसके बाद दोस्तों 25 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं मैथमेटिक्स के, और 25 क्वेश्चन आपके रहेंगे ट्रेड से रिलेटेड। यानी दोस्तों ये जो सिलेबस जो है आपका एसआई मास्टर और इंजन ड्राइवर के लिए रहने वाला है। टोटल जो है 100 मार्क्स का आपका question paper रहने वाला है। और दोस्तों इसमें किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग आपको देखने को नहीं मिलेगी और 2 आवर का आपको इसमें टाइम देखने को मिलेगा। लास्ट ईयर दोस्तों जो है आपका एग्जाम जो है सीबीटी बेस्ड हुआ था। इस बार दोस्तों थोड़ा सा डाउट बना हुआ है, जैसे ही अपडेट आएगा आपको ज़रूर बताया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपका सिलेबस रहने वाला है head constable master engine driver workshop और कांस्टेबल क्रू के लिए। तो दोस्तों इसमें जो है आपका जनरल नॉलेज अवेयरनेस आपका रहने वाला है 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स। जनरल एबिलिटी आपका इसमें दोस्तों जो आपका रीजनिंग एबिलिटी रहने वाला है दोस्तों वो रहने वाला है आपका 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स। और न्यूमेरिकल एबिलिटी दोस्तों यानी मैथमेटिक्स जो आपका रहने वाला है वो 30 मार्क्स का आपका इसमें रहने वाला है। उसके साथ ही दोस्तों आपका टोटल जो है 100 मार्क्स का question paper रहेगा और दोस्तों 2 आवर का आपको इसमें टाइम मिलने वाला है।
और दोस्तों मिनिमम जो क्वालिफाई मार्क जो है आपका unreserved category E W S O B C के लिए थर्टी फाइव परसेंट और एस टी एस सी के लिए दोस्तों थर्टी थ्री परसेंट आपका रहने वाला है। और दोस्तों रिटन एग्जाम के अंदर जो है छः गुना कैंडिडेट को वैकेंसी का छः गुना कैंडिडेट को नेक्स्ट फेज के लिए बुलाया जाएगा। दोस्तों कैटेगरी वाइज जो है आपका छः गुना कैंडिडेट को वैकेंसी का PST, PET, document verification, trade test के लिए दोस्तों जो है आपको बुलाया जाने वाला है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं डिटेल सिलेबस के बारे में। तो दोस्तों आपका इसमें सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं एसआई मास्टर और इंजन ड्राइवर का। दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया दो आवर का आपको पेपर रहने वाला है और सौ क्वेश्चन इसमें आपके रहने वाले हैं। तो दोस्तों इसमें आपका बताया गया है करंट अफेयर आपका आने वाला है India and it is neighbouring countries, यानी दोस्तों इंडिया का आपका करंट अफेयर आ सकता है या दोस्तों रिलेटेड जो यानी नज़दीकी जो आपकी कंट्री हैं इंडिया के नज़दीक उनका रिलेटेड भी आपका करंट अफेयर आ सकता है। उसके साथ ही दोस्तों जनरल साइंस टेक्नोलॉजी आपसे पूछा जा सकता है, Indian constitution, Indian history, Indian cultural, Indian geography, general polity, sports championship winner, number of the players या अदर जो जनरल नॉलेज है दोस्तों वो आपसे पूछा जा सकता है। इस प्रकार दोस्तों जो है आपको जनरल नॉलेज की तैयारी करनी है। और साथ ही दोस्तों रीजनिंग के अंदर इसमें दिया हुआ है कोडिंग डिकोडिंग, सीरीज नंबर या अल्फ़ाबेट हो सकता है, फिगर क्लासिफिकेशन हो सकता है, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट पे आपका क्वेश्चन आ सकता है, डिस्टेंस और direction, visual memory, spiral orientation, other basic concept of reasoning. तो दोस्तों इस प्रकार जो है आपको प्रिपरेशन आपका करना है। न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथमेटिक्स में दोस्तों आपका जो है कोई भी दोस्तों स्क्वायर का है, क्यूब का क्वेश्चन है, मिक्स फ्रैक्शन है, average, percentage, loss and profit, discount ratio, time and work, simple interest, compound interest और सिंपल मेंसुरेशन आपका जो है दोस्तों इसमें रहने वाला है। मेंसुरेशन के अंदर दोस्तों आपको जो है क्षेत्रमिति दोस्तों आपको जरूर पढ़ना चाहिए। इसमें दोस्तों लगभग पाँच से छः क्वेश्चन आपको मेंसुरेशन से दोस्तों देखने को मिलेंगे। जो मैं आपको पेपर कराऊंगा उसमें भी आप देख लेना, पाँच से छः क्वेश्चन आपके मेंसुरेशन से रहने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका ट्रेड से रिलेटेड जितने भी आपकी ट्रेड हैं, एसआई मास्टर या इंजन ड्राइवर, उसका दोस्तों आपका इसमें सिलेबस रहने वाला है, वो दोस्तों आप जो है देख सकते हैं। उसके बाद अगला जो है दोस्तों आपका अदर ट्रेड जो है head constable, master, engine driver, workshop constable, crew.
तो दोस्तों इसमें भी इसी प्रकार दोस्तों आपका जो है सिलेबस इसमें दिया हुआ है। जनरल नॉलेज के अंदर दोस्तों आपका करंट अफेयर आने वाला है इंडिया से रिलेटेड, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपका इसमें रहने वाला है, Indian history, geography, general polity, sports के अंदर दोस्तों चैंपियन जो हैं, जितने भी विनर हैं, नंबर ऑफ प्लेयर्स और दोस्तों जो जितने भी म्यूजिक से रिलेटेड जो आपके इंस्ट्रूमेंट हैं, कौन प्ले करता है, ऐसा कुछ दोस्तों जनरल नॉलेज से आपसे पूछा जा सकता है। और दोस्तों रीजनिंग के अंदर आपका कोडिंग डिकोडिंग रहने वाला है, सीरीज से संबंधित आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं, अल्फ़ाबेट पोजीशन बेस्ड आपके क्वेश्चन रहेंगे, रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट का यानी ब्लड रिलेशन का आपका question paper क्वेश्चन आ सकता है। उसके साथ ही दोस्तों डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, arithmetic, number series, other basic concept of reasoning. And दोस्तों रीजनिंग लगभग आपकी किसी कोई भी क्वेश्चन आपका रीजनिंग का इसमें आ सकता है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स का। मैथमेटिक्स में दोस्तों आपका जो है बेसिक टू इंटू टू यानी दोस्तों कोई भी आपका जो है इसमें आप मान सकते हैं नंबर सिस्टम है। इसके साथ ही दोस्तों अलग जो आपके जितने भी टॉपिक हैं वो दोस्तों आप इसमें ले सकते हैं। मिक्स्ड फ्रैक्शन आपका आएगा इसमें, एवरेज आपका रहने वाला है, परसेंटेज दोस्तों आपका रहेगा, loss and profit, time and distance, simple interest, compound interest और साथ ही दोस्तों सिंपल मेंसुरेशन। दोस्तों मेंसुरेशन के क्वेश्चन जो है लास्ट ईयर देखा गया था, देखा गया था पाँच से छः क्वेश्चन दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे मैथमेटिक्स के अंदर। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपको कंठस्थ कर लेने हैं, पाँच से छः क्वेश्चन मेंसुरेशन से आपका आने वाला है, यानी क्षेत्रमिति से संबंधित दोस्तों आपका क्वेश्चन रहने वाले हैं पाँच से छः। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है आपका question paper है दोस्तों बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का। और दोस्तों ये जो question paper है आपका कांस्टेबल क्रू का जो है question paper आपका रहने वाला है। जैसा दोस्तों इससे पहले मैंने आपको जो सिलेबस बताया है उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों जो है आपका पेपर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन जो है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए निम्न में से कौन सी अर्हता होनी चाहिए? भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी भी पंजीकृत राजनीतिक दल की सदस्यता होनी चाहिए। तो दोस्तों ये जो है ओनली फर्स्ट इसका ऑप्शन दोस्तों रहने वाला है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है आपका करंट अफेयर से रिलेटेड, भारत ने किस टीम को हराकर पुरुष हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब जीता था? तो दोस्तों ये जो है आपका रहने वाला है पाकिस्तान।
अगला आपका क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत आकस्मिक मृत्यु में जोखिम कवरेज जो है दो लाख का दोस्तों इसमें जो है जोखिम कवरेज है। उसके बाद अगला जो है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में ग्रामीण क्षेत्र में स्त्री पुरुष लिंगानुपात साढ़े नौ सौ से अधिक है? तो दोस्तों ये जो है आपका महाराष्ट्र और आसाम दोनों में ही दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन जो है आपका 1813 से 1823 तक भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों ये जो है आपका लॉर्ड हेस्टिंग्स था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदू धार्मिक समुदाय भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों ये जो है आपका 79.8 परसेंट दोस्तों आपका है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कान्हा टाइगर रिजर्व भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों कान्हा किसली जो आपका टाइगर रिजर्व जो है मध्य प्रदेश के अंदर दोस्तों स्थित है। सबसे ज़्यादा दोस्तों जो है रिजर्व आपके मिलेंगे मध्य प्रदेश के अंदर। अगला क्वेश्चन जो है आपका निम्नलिखित में से किस संपन्न मंदिर को सुल्तान महमूद ने लूटा था? तो दोस्तों सोमनाथ जो है गुजरात का सोमनाथ मंदिर है दोस्तों। अगला जो है अटल पेंशन योजना के अंतर्गत भारत द्वारा 60 वर्ष की आयु पर ग्राहक को 2000 रुपये की न्यूनतम पेंशन की गारंटी दी जाती है। इसमें न्यूनतम मासिक योगदान यानी 18 वर्ष की आयु में शामिल होने वालों के लिए दोस्तों चौरासी रुपये होता है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियन 2023 में आयोजित हुआ था। तो दोस्तों ये जो है बेंगलुरु के अंदर आयोजित हुआ था। अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से 11 के दशक में भारत में सिख धर्म, सिख धार्मिक समुदाय की जनसंख्या वृद्धि दर 8.4 परसेंट थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, रविंद्र नाथ टैगोर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वह वे पश्चिमी शिक्षा के कट्टर समर्थक थे। उन्होंने 1901 में शांति निकेतन संस्थान शुरू की। तो दोस्तों इसमें जो है आपका केवल सेकंड जो है आपका सही रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय ने निम्नलिखित किस संस्था की, किस संस्था की स्थापना की थी? तो दोस्तों ये ब्रह्म समाज के जो है संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन है, दीनदयाल स्पर्श योजना जो है डाक टिकट संग्रह से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम द्वारा मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया था? तो दोस्तों ये जो है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम।
अगला क्वेश्चन है आपका, नोमेडिक एलिफेंट भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास है? तो मंगोलिया देश के साथ। 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किसमें साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? तो दोस्तों ये जो है आपका गुजरात। भारत की मृत्यु की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्यभार संभालेगा? तो उपराष्ट्रपति। अगला दोस्तों है, सिंधु नदी की पूरी लंबाई कितनी है? उनतीस सौ किलोमीटर। पश्चिमी तटीय मैदान के दक्षिणी भाग को दोस्तों मालाबार तट बोलते हैं। आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता था? तो दोस्तों ये जो है चेन्नई सुपर किंग। दोस्तों ज़्यादा क्वेश्चन आपका हार्ड नहीं है, एकदम नॉर्मल question paper है दोस्तों। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ का नाम और राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद एक में दिया हुआ है, जो राज्य जो है एक संघ, संघ है दोस्तों, ऐसा कुछ दिया हुआ है अनुच्छेद एक के अंदर। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी रीट है? ऑपरेशन प्रतिषेध। तो दोस्तों ये दोनों ही जो हैं सही रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कर जिस रूप के लिए के लिए गए का युग्म सही सम्मिलित है? वेटी नकद, कदमाई, जबरन मजदूरी। तो दोस्तों दोनों ही नहीं है इसमें। प्रोजेक्ट टाइगर भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में दोस्तों शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, डेथ कैप मशरूम का वैज्ञानिक नाम है अमित अमनिता फलोइडस। अगला क्वेश्चन है आपका, वन्य जीव डेटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में 106 मौजूदा राष्ट्रीय उद्यान हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के तहत सत्रह लक्ष्यों को अपनाया गया। पृथ्वीराज तृतीय ग्यारह सौ बानवे में सुल्तान मोहम्मद गोरी नामक एक अफगान शासक से हार गए थे। अगला क्वेश्चन है, ई श्रम पोर्टल 2021 में लॉन्च किया गया था। 2023 में यूके इंडिया अवार्ड में किसे ग्लोबल इंडियन आइकन नामित किया गया था? तो दोस्तों ये जो है मेरी कॉम को किया गया था। Poverty and un British rule पुस्तक के लेखक दोस्तों दादा भाई नौरोजी थे। उसके बाद अगला जो है आपका भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान अनुसंधान अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने 2023 में एन वी एस वन उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था। तो दोस्तों मई के अंदर।
उसके बाद दोस्तों आपका इसमें रीजनिंग रहने वाला है। रीजनिंग के बाद दोस्तों आपको मैं मैथमेटिक्स दिखा देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेंसुरेशन के जो है आपके पाँच से छः क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये question paper आपको जो है टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तों आप इसको निकाल सकते हैं। और दोस्तों देख सकते हैं किस लेवल का जो है आपका एग्ज़ाम रहा था। अगर दोस्तों आपको चाहिए तो लास्ट थ्री ईयर का दोस्तों मैं आपको फाइनल कट ऑफ भी नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर सकता हूं, ताकि दोस्तों आपको अंदाज़ा लग जाए कि लास्ट ईयर कितना आपका कट ऑफ रहा था और ईयर बाय ईयर जो है कितना आपका कट ऑफ जो है इंक्रीज होता जा रहा है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स। एंड दोस्तों यहाँ से आपका मैथमेटिक्स चालू हो जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं पहला ही जो है आपका दिया हुआ है क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य के मध्य 143 का अंतर है, यदि लाभ 22 है तो विक्रय मूल्य क्या होगा। तो दोस्तों ये आपका जो है इसमें दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, एकदम नॉर्मल क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है। दोस्तों आप देख सकते हैं त्रिभुज का इसमें परिमाप पूछा गया है। दोस्तों ये मेंसुरेशन के अंदर ही आता है, यानी क्षेत्रमिति के अंदर ही आपका आता है। तो दोस्तों आप काउंट कर सकते हैं। ये पहला क्वेश्चन हो गया। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूं मैं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपका रेलगाड़ी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप देख सकते हैं शंकु का आयतन, यानी दोस्तों मेंसुरेशन से दूसरा क्वेश्चन। उसके बाद दोस्तों अगला आपका क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अनुपात इसमें पूछा गया है। और अगला क्वेश्चन दोस्तों जो है औसत का आपका पूछा गया है, औसत से संबंधित। उसके बाद दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आपका जो है शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल दोस्तों डायरेक्ट इसमें पूछा गया है, त्रिज्या दी गई है, रेडियस इसमें दिया गया है और हाइट दोस्तों आपको इसमें बताया गया है। ओनली आपको शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का दोस्तों फॉर्मूला याद होना चाहिए, डायरेक्ट आप जो है इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मेंसुरेशन आपको अच्छी तरह से रट लेना है। एग्जाम से पहले भी दोस्तों जो है मैं आपको फॉर्मूला रटाने वाला हूँ मेंसुरेशन का, ताकि दोस्तों जो है आपका सिलेक्शन हो सके। तो दोस्तों ये जो है आपका तीसरा क्वेश्चन हो गया। तीसरे क्वेश्चन के बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपन। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो आपका चौथा क्वेश्चन है आयत का क्षेत्रफल क्या है। इसमें भी दोस्तों जो है परिमाप आधा दिया गया है, लंबाई चौड़ाई का अनुपात इसमें बताया गया है। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन आएगा दोस्तों, चार क्वेश्चन आपके हो चुके हैं मेंसुरेशन से।
उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों आप देख सकते हैं, औसत से रिलेटेड आपका क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों चार से पाँच क्वेश्चन दोस्तों आपके मेंसुरेशन से पूछे गए हैं। तो दोस्तों ये आपको ज़रूर कंठस्थ कर लेना चाहिए मेंसुरेशन, जिसके अंदर दोस्तों आपके जो हैं जितने भी टॉपिक हैं आपको समय रहते ही आपको क्लियर कर लेना है, क्योंकि दोस्तों आपका पहले रिटन एग्ज़ाम होगा, रिटन एग्ज़ाम के बाद ही दोस्तों आपका प्रोसेस रहने वाला है। दोस्तों अगर अच्छे मार्क्स नहीं हुआ तो दोस्तों जो है तैयारी करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए दोस्तों आपको अगर सिलेक्शन लेना है तो आपको लगभग 85 प्लस मार्क्स दोस्तों प्राप्त करने हैं, तब जाके जो है आपका 100 परसेंट सिलेक्शन हो पाएगा। दोस्तों अभी दोस्तों जो है आपको टारगेट लेना है कि आपको 85 प्लस मार्क्स तो ज़रूर लेके आना है। बाकी दोस्तों कट ऑफ अभी नहीं बताया जा सकता, कट ऑफ आपका कम भी रह सकता है, बट दोस्तों आपको टारगेट जो है 85 प्लस मार्क्स का दोस्तों आपको लेके चलना है, तभी दोस्तों आपका जो है सिलेक्शन हो पाएगा। दोस्तों ज़्यादा बड़ा सिलेबस आपका नहीं रहने वाला है। कांस्टेबल क्रू के लिए आपने देखा होगा 35 क्वेश्चन जीके, 35 क्वेश्चन रीजनिंग और 30 क्वेश्चन आपका मैथमेटिक्स का रहने वाला है। यानी दोस्तों अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो मैथमेटिक्स और रीजनिंग को आपको अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर लेना है। दोस्तों मानते हैं अगर आप कैसी भी रीजनिंग आ जाएँ तो दोस्तों 30 से 31 मार्क्स आप कन्फर्म ले आएंगे। उसके बाद दोस्तों मैथमेटिक्स ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो दोस्तों कम से कम भी आप लगाते हैं तो 30 में से आराम से 25 क्वेश्चन दोस्तों आप कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर इसमें आप 32 मार्क्स लाते हैं, 25 इसमें लाते हैं, तो दोस्तों इसमें ही जो है आपके सत्तावन, तो दोस्तों जो एवरेज कैंडिडेट है वो दोस्तों इसमें ला सकता है। बाकी रह गया आपका 35 क्वेश्चन जो बचा है, उसमें दोस्तों अगर आप 30 नंबर भी ले आते हैं तो भी दोस्तों आपके बहुत अच्छा स्कोर आपका हो सकता है। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि मैथमेटिक्स और रीजनिंग पे आपको अच्छी तरह से फोकस रखना है। दोस्तों अगर आप सत्तावन नंबर अकेले मैथमेटिक्स और रीजनिंग में ले आते हैं और दोस्तों अगर आप 20 नंबर भी या 30 नंबर आप मैथमे ये जो जीके है आपका जीके में ले आते हैं तो दोस्तों आपके लगभग सतासी के करीब आपके मार्क्स बन जाते हैं। दोस्तों इससे ज़्यादा आपका मेरिट नहीं रहेगा। या दोस्तों आप 25 भी अगर मार्क्स ले आते हैं तो भी दोस्तों जो है आपका कुछ ठीक ठाक स्कोर इसमें रह सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार जो है आपको प्रिपरेशन करना है। और दोस्तों जो भी आपका डाउट है आप एक कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं आपको जितने भी आपके डाउट के कमेंट हैं उस पर दोस्तों रिप्लाई देने वाला हूं। और साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट जो है आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।